नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। तो आज मैं फिर से आ गई हूँ आप लोगों के बीच एक नए रेसिपी के साथ। अगर रेसिपी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे से खस्ता जीरा बिस्कुट। उसके लिए यहाँ पर हम एक कटोरी गेहूं के आटा छान कर ले लिए हैं। आप चाहे तो मैदे से भी बना सकते हैं, लेकिन गेहूं के आटा बहुत ही हेल्दी होता है। तो सबसे पहले आटा को हम एक प्लेट में डाल देते हैं। तो हम आटा को एक प्लेट में डाल दिए हैं और यहीं पर हम तीन चम्मच बेसन लिए हैं। बेसन से बिस्कुट हमारा बहुत सॉफ्ट बन कर के तैयार होगा। और यहाँ पर हम एक चम्मच जीरा लिए हैं, तो इसको भी यहीं पर डाल देती हूँ। और थोड़ा बेकिंग पाउडर लिए हैं, इसे भी डाल देती हूँ। और सबको एक साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जीरा और बेसन आटा के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। तो हम सबको अच्छे से मिक्स कर दिए हैं, देख सकते हैं बहुत ही अच्छा से मिक्स हो चुका है। तो इसको हम साइड में रख देंगे। और यहाँ पर एक मिक्सी जार लिए हैं, छोटा वाला है, तो इसी में हम चीनी को डाल देते हैं। तो हमारा एक कटोरी आटा और तीन चम्मच बेसन था, तो उस हिसाब से हम आधा कटोरी चीनी लिए हैं। बिस्कुट थोड़ा कम ही मीठा अच्छा लगता है, आपको जितना मीठा पसंद हो डाल सकते हैं। और दो इलायची लिए हैं, इलायची का फ्लेवर बिस्कुट में बहुत ही अच्छा आता है, तो इसको भी डाल करके हम पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो तो इसका ढक्कन लगा करके हम चीनी को पीस लेंगे। तो देखिए हम चीनी को बारीक पीस लिए हैं, तो इसको साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर हम चार बड़े चम्मच घी लिए हैं। घी से बिस्कुट हमारा बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो सबसे पहले आटा जो हम मिक्स करके लिए थे उसी में घी को डाल देते हैं। तो हम घी के डाल दिए हैं और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहीं पर हम पिसा हुआ चीनी भी ऐड कर देंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हम हाथों की सहायता से अच्छे से मिक्स कर देंगे, इस तरीके से हल्का हाथों से, तो बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो हम इसको अच्छे से इसी तरह से मसलते हुए मिक्स कर लिए हैं। देख सकते हैं बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। देख सकते हैं कितना अच्छा मुट्ठी बन रहा है। तो इसका मतलब मेरा मैन परफेक्ट हो गया है।
तो इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके सख्त डो लगाकर तैयार कर लेंगे। तो हम डो लगा करके तैयार कर लिए। तो इसमें से थोड़ा सा उठाएँगे और एक लोई बना करके तैयार कर लेंगे। रोटी बनाते हैं उसी तरह से गोल लोई बनाकर तैयार कर लेना है। तो हम लोई बनाकर तैयार कर लिए हैं और यहाँ पर एक चकला लिए हैं। तो इस पर थोड़ा सूखा आटा डाल देते हैं कि बेलने में आसानी होगा और लोई को इसी पर रख करके बेलन की सहायता से बेल लेंगे लंबा शेप में। तो देखिए हम थोड़ा लंबा शेप में बेल लिए हैं। तो इसका किनारा हम काट करके हटा देंगे। इस तरीके से चारों तरफ से काट करके हटा देंगे। तो हम चारों तरफ से काट लिए हैं, देख सकते हैं। तो अब इसमें से हम तीन भाग काटेंगे इस तरीके से लंबा लंबा। तो हम तीन भाग में काट लिए हैं और इस तरीके से देख सकते हैं कितना अच्छा बिस्कुट का सेब आया है। तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी का बिस्कुट हम इसी तरीके से बना करके तैयार कर लेंगे। तो बाकी का बिस्कुट हम इसी तरीके से बना लिए हैं। तो चलते हैं गैस के पास। तो यहाँ पर तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो एक एक करके हम बिस्कुट को डाल देंगे और गैस के फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो जितना कढ़ाई में आया है उतना हम डाल दिए हैं और दो मिनट इसे छेड़ेंगे नहीं, दो मिनट बाद पलटेंगे। तो दो मिनट हो चुका है तो इसको हम पलट देते हैं। बहुत ही आसानी से पलट जाता है। तो इस तरीके से हम चम्मच की सहायता से पलट देंगे। तो सारा बिस्कुट को हम पलट दिए हैं। तो इसी तरीके से उलटते पलटते चार से पाँच मिनट में हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो चार से पाँच मिनट हो चुका है और बिस्कुट फ्राई हो चुका है। तो इसी तरह से हम बाकी का बिस्कुट फ्राई कर लेंगे। तो सारा बिस्कुट हमारा फ्राई हो चुका है। तो लीजिए मेरा gehu ke aata ka jeera biscuit बनकर के तैयार हो चुका है। आपको जब कभी खाने का मन हो तो इस तरीके से बना सकते हैं। अगर मेरा रेसिपी थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो कमेंट में जय श्री राम लिखना मत भूलिएगा। मिलती हूँ फिर से एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।